Hello everyone, this is Mansi representing NRK9. I hope आप लोग अच्छे होंगे और अपनी क्वेश्चन सीरीज को एंजॉय कर रहे होंगे। Today I am here with the second part of the house property. हमने इससे पहले वाले भी सेशन में एक house property चैप्टर के एक पार्ट को कंप्लीट कर लिया था। हमने इसमें नंबर ऑफ क्वेश्चंस को सॉल्व किए थे। अगर आप लोगों ने उस वीडियो को असेस नहीं किया है तो इसी चैनल पे वो वीडियो अवेलेबल है, आप उसे एंजॉय कर सकते हैं। So in this session we are going to solve the next further questions. आज हम इस सेशन में कुछ और क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जिससे हमारी और कॉन्सेप्ट क्लैरिटी होगी। सो चलिए without wasting time let's start the session. Here's the first question is that a house property whose fair rent is one lakh twenty thousand is neither let out nor self-occupied throughout the previous year. Its annual value shall be. देखो, हमने कुछ कॉन्सेप्ट्स को लास्ट सेशन में डिस्कस किया था। हमने कॉन्सेप्ट क्या डिस्कस किया था कि अगर किसी पर्सन के पास एक प्रॉपर्टी है, किसी पर्सन के पास एक house property है, property means house property, vacant land नहीं होना चाहिए, वैकेंट प्लॉट नहीं होना चाहिए, नहीं तो वो house property में कवर नहीं होगा, ठीक है। तो एक पर्सन के पास house property है, अगर वो लेटा उसके पास एक house property तो उसे सेल्फ ऑक्यूपाइड ट्रीट कर सकता है, और अगर वो उसे, उसे सेल्फ ऑक्यूपाइड ट्रीट कर रहा है तो उसके पास उसके एनुअल वैल्यू क्या होगी, निल होगी, ठीक है, ये क्लियर है। अगर किसी पर्सन के पास दो house property है तो उसमें से किसी एक को उसे सेल्फ ऑक्यूपाइड ट्रीट करना पड़ेगा और सेकंड ऑप्शन के और सेकंड वाली को let out treat करके उस पर उसके टैक्स पे करने पड़ेगा। क्लियर, ये कॉन्सेप्ट हमने डिस्कस किया था। अब इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि एक house property है जिसका फेयर रेंट गिवन है वन लाख ट्वेंटी थाउजेंड, ठीक है, ना तो वो let out है ना वो सेल्फ ऑक्यूपाइड है, ना तो वो सेल्फ ऑक्यूपाइड है ना वो let out है during the previous year, previous year last year में वो ना तो सेल्फ ऑक्यूपाइड है ना ही let out है, तो उसकी एनुअल वैल्यू क्या होगी। अब अगर हम बात करते हैं कि उस पर्सन के ऑप्शन की, अगर उसके पास house property है तो उसे कैसे ट्रीट करेगा for the tax benefits, tax benefit अगर उसे पे टैक्स पे नहीं करना है तो उसे कैसे ट्रीट करेगा, सेल्फ ऑक्यूपाइड। और अगर वो उसे प्रॉपर्टी को सेल्फ ऑक्यूपाइड ट्रीट कर रहा है तो उसकी निल एनुअल वैल्यू क्या होगी, निल। क्लियर, तो आंसर इज बी। कॉन्सेप्ट समझ में आया कि किसी पर्सन के पास कोई प्रॉपर्टी है और अगर वो let out नहीं है तो उसके पास अल्टीमेट ऑप्शन क्या है कि उसे सेल्फ ऑक्यूपाइड ट्रीट करेगा, उसके लिए बेनिफिशियल क्या है, उसे उस पर टैक्स पे करने के लिए रिक्वायर्ड नहीं है, ठीक है। अगर let out property treat करता है तो उसके ऊपर उसको टैक्सेस पे करने पड़ते हैं, क्लियर, तो उसे सेल्फ ऑक्यूपाइड ट्रीट करेगा। और हम ये सब अच्छे से, हमको सबको अच्छे से पता है कि सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी है तो उसके एनुअल वैल्यू क्या होगी, nil. Clear. Now the second question is, Find out the gross annual value. Gross annual value, gross annual value का हमने फॉर्मूला क्या था? ग्रॉस एनुअल वैल्यू का फॉर्मूला म्युनिसिपल वैल्यू और fair rent, whichever is higher, ठीक है, subject to standard rent, clear, subject to standard rent. उसके बाद क्या ये कैलकुलेट होके क्या टर्म आती है? Expected rent and expected rent और actual rent whichever is higher, whichever is higher, municipal value और fair rent whichever is higher but subject to standard rent. And इसको कैलकुलेट करके क्या टर्म आती है? Expected rent. Expected rent calculate हो गया, एक्सपेक्टेड रेंट और actual rent whichever is higher is our GAV, ठीक है। एक्चुअल रेंट में से, बट यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट टर्म है, एक्चुअल रेंट में से, एक्चुअल रेंट में से हम क्या माइनस करेंगे? अनरियलाइज्ड रेंट, अनरियलाइज्ड रेंट, ठीक है। अब हमें यहाँ पे क्वेश्चन में क्या क्या गिवन है? Municipal value and the fair rent. First we calculate the expected rent, municipal value and fair rent whichever is higher, 50,000 done, but subject to standard rent. तो एक्सपेक्टेड रेंट क्या हुआ हमारा? 48,000, ठीक है। क्वेश्चन में क्या गिवन है? अनरियलाइज्ड रेंट। एक्चुअल रेंट में से हम अनरियलाइज्ड रेंट को माइनस करते हैं तो एक्चुअल रेंट का एक्चुअल अमाउंट क्या है? 55,000, क्लियर। 55,000 आया actual amount. Now expected rent and actual rent, actual rent कितना है? 55,000। Actual rent and expected rent whichever is higher is our GAV. तो GAV का कितनी हुई हमारी? 55,000, क्लियर। आंसर इज 55,000। क्वेश्चन क्या बोल रहा था? Find out the gross annual value, ठीक है। ग्रॉस एनुअल वैल्यू के लिए हमें एक्सपेक्टेड रेंट की रिक्वायरमेंट है, एक्चुअल रेंट की रिक्वायरमेंट है। एक्चुअल रेंट में से हम अनरियलाइज्ड रेंट, एक्चुअल रेंट हमारे लिए इतना आने वाला था, उसमें से अनरियलाइज्ड जो हमें रिसीव्ड नहीं हुआ है, ठीक है। <coughs> अनरियलाइज, सॉरी, अनरियलाइज्ड रेंट क्या हुआ? जो हमें रिसीव्ड नहीं हुआ। तो अनरियलाइज्ड रेंट कितना दे रखा है? 20,000। 75,000 is the actual rent. Now minus actual rent minus unrealized rent is the actual amount which is received by the owner, that is 55,000. Expected rent कितना आया? 48,000. To calculate the GAV, expected rent or actual rent, whichever is higher, so answer is 55,000. GAV calculation समझ में आया कि हमने GAV को कैसे कैलकुलेट किया अगर unrealized, unrealized rent given है तो। Clear? Now moving to, moving to the next question.
X is the owner of the property, the details of given below. X क्या है? एक प्रॉपर्टी का ऑनर है जिसकी हमें कुछ डिटेल्स गिवन है, ठीक है। Municipal value 30,000, actual rent 32,000, fair rent 36,000 and the standard rent is 40,000. Standard rent क्या है? 40,000, ठीक है। क्वेश्चन में प्रिंटिंग मिस्टेक है, हमें क्या कैलकुलेट करना है? ग्रॉस एनुअल वैल्यू। क्या कैलकुलेट करना है? Gross annual value. Now again repeating the formula, municipal value और fair rent, whichever is higher but subject to the standard rent. पहले जीएवी कैलकुलेट करने के लिए हमें क्या रिक्वायर्ड है? Expected rent. And how to calculate the expected rent? Municipal value और fair rent, whichever is higher but subject to the standard rent. Municipal value 30,000, fair rent whichever is higher 36,000, subject to the standard rent. अब स्टैंडर्ड रेंट ज्यादा दे रखा है, लेकिन हमारे पास जो फेयर रेंट और म्युनिसिपल वैल्यू का कैलकुलेशन आया वो कितना है? 36,000। तो हम लोअर अमाउंट कैलकुलेट करते हैं। अगर हम सब्जेक्ट टू द बोलते हैं, subject to the standard rent, तो उसमें मीन्स क्या होता है कि जो हमारे पास म्युनिसिपल वैल्यू और फेयर रेंट का जो हायर अमाउंट आया और स्टैंडर्ड रेंट में उसमें, उसमें से जो लोअर अमाउंट होता है हम उसे कंसिडर करते हैं। क्लियर? तो स्टैंडर्ड रेंट हमें 40,000 दे रखा है, लेकिन हमें क्या कैलकुलेट कर, क्या कंसिडर करना है? 36,000। रीजन क्या है? म्युनिसिपल वैल्यू और फेयर रेंट में से हम हायर चूज करते हैं, लेकिन उसके बाद तब हम subject to the standard rent कहते हैं, तो उसमें से हमें लोअर अमाउंट को कंसिडर करना होता है। तो 36,000 इज द एक्सपेक्टेड रेंट, ठीक है। एक्सपेक्टेड रेंट आ गया। Now the expected rent and actual rent whichever is higher. Actual rent कितना गिवन है? 32,000, एक्सपेक्टेड रेंट 36,000। तो जीएवी क्या हुई? Gross annual value is 36,000। Answer is A. इस कॉन्सेप्ट को दोबारा से ध्यान से समझना। फेयर जीएवी कैलकुलेट करने के लिए हमें एक्सपेक्टेड रेंट रिक्वायर्ड होता है, क्लियर, ठीक है। अब एक्सपेक्टेड रेंट रिक्वायर्ड है, एक्सपेक्टेड रेंट हम कैसे कैलकुलेट करते हैं? म्युनिसिपल वैल्यू और fair rent whichever is higher, clear, whichever is higher but subject to the standard rent. अगर सपोज अज्यूम करना कि अगर क्वेश्चन में स्टैंडर्ड रेंट का अमाउंट ज्यादा दे रखा है, लेकिन हमें लोअर अमाउंट ही कंसिडर करना है, हमें लोअर अमाउंट ही कंसिडर करना है, बिल्कुल भी एग्जाम में कंफ्यूज मत होना। अगर स्टैंडर्ड रेंट का अमाउंट ज्यादा दे रखा है तो हमें lower amount, just like an example, इसमें हमारा एक्चुअल अमाउंट कितना आया था? 36,000। एक्सपेक्टेड रेंट कितना दे रखा था हम स्टैंडर्ड, सॉरी स्टैंडर्ड रेंट कितना था? 40,000। हमें 36,000 अमाउंट कंसिडर करना है। एक्सपेक्टेड रेंट आ गया 36,000, ठीक है। नाउ एक्चुअल रेंट और expected rent whichever is higher, GAV क्या हुई? 36,000। आई होप क्लियर होगा। इस कॉन्सेप्ट को बहुत ध्यान से समझना, एग्जाम में बिल्कुल भी कंफ्यूज ना मत होना। कई बार जल्दबाजी में हम कंफ्यूजन में आंसर गलत कर देते हैं, लेकिन उसको ध्यान से समझना, बहुत ध्यान से क्वेश्चन में देखना। अगर स्टैंडर्ड रेंट का अमाउंट ज्यादा दे रखा है और अगर फेयर रेंट और म्यूनिसिपल वैल्यू का दोनों में से हायर करने के बाद अमाउंट कम आ रहा है तो हमें लोअर अमाउंट को कंसिडर करना है। क्लियर? आगे चल सकते हैं। तो चलिए moving to the next question. आप इसे वीडियो को पॉज करके इसे राइट डाउन कर सकते हैं सॉल्यूशन को। Now moving to the next question, find out the gross annual value of house property X if the following is given: municipal value 80,000, fair rent 70,000, vacancy 10, 12 months. MCQ solve करने के लिए सबसे बड़ी स्ट्रैटेजी क्या है कि आप क्वेश्चन को ध्यान से कम से कम दो बार तो पढ़े ही पढ़े। क्वेश्चन को दो बार पढ़ने से हमें आंसर उसी में ही मिल जाता है। देखो दोबारा से पढ़ेंगे। Find out the gross annual value of the house property X if the following is given: municipal value 80,000, fair rent 70,000. Now important point क्या दे रखा है, वैकेंसी क्या है 12 months. Vacancy 12 month means twelfth month की वैकेंसी थी, मतलब प्रॉपर्टी let out नहीं थी। Let out नहीं थी तो उसे कैसे ट्रीट करेंगे, सेल्फ ऑक्यूपाइड। क्वेश्चन में कहीं गिवन नहीं है कि उसके पास एक और प्रॉपर्टी है जहाँ सेल्फ ऑक्यूपाइड है। वैकेंसी 12 मंथ्स की है, मीन्स वहां पे कोई टीनेंट नहीं था, let out नहीं थी प्रॉपर्टी, तो सेल्फ ऑक्यूपाइड ट्रीट होगी। सेल्फ ऑक्यूपाइड ट्रीट हो रही है तो उसकी ग्रॉस एनुअल वैल्यू क्या होगी, निल। क्लियर है? क्वेश्चन में क्या गिवन था, वैकेंसी दे रखी थी 12 मंथ्स की, ठीक है, 12 मंथ्स की वैकेंसी है, मीन्स वहां पे प्रॉपर्टी let out नहीं है, let out नहीं है तो हम उसे सेल्फ ऑक्यूपाइड ट्रीट करेंगे। सेल्फ ऑक्यूपाइड के ग्रॉस एनुअल वैल्यू क्या होती है, हमने कई बार कंसिडर किया है, कई बार डिस्कस किया है कि सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी है तो उसकी ग्रॉस एनुअल वैल्यू क्या होगी, निल। क्लियर, समझ में आया? Now next question, calculate the gross annual value if from following: municipal value 45,000, fair rent 50,000, standard rent 48,000, actual rent 11 month का रिसीव हुआ है 40,000 and the vacancy is 1 month. Clear?
वैकेंसी कितनी गिवन है? वन मंथ की। अब अगर हम देखें, ध्यान से देखना, ग्रॉस एनुअल वैल्यू कैलकुलेट करनी है, सब चीजें हमें अकॉर्डिंग गिवन है, ठीक है। पहले हम एक्सपेक्टेड रेंट कैलकुलेट करते हैं। Municipal value and fair rent whichever is higher but subject to the standard rent. तो एक्सपेक्टेड रेंट कितना आया हमारा? 48,000, ठीक है। जीएवी कैलकुलेट करने के लिए एक टर्म तो हमने फाइंड आउट कर ली, expected rent. Now expected rent and the fair sorry actual rent whichever is higher. अब हमें एक्चुअल रेंट कितना गिवन है? 40,000। और कंसिडर क्या बोल रहा है वो, आगे क्या बोल रहा है? Vacancy one month means vacancy एक महीने के लिए लेट आउट था, एक महीने के लिए वैकेंट था, एक महीने के लिए वैकेंट था। Annual rent actual round actual amount कितना रिसीव हुआ है? 40,000। 40 था एक्चुअल रेंट और expected rent whichever is higher. तो जीएवी क्या हुई हमारी? 48,000। क्लियर? समझ में आया कि हमने कैसे कैलकुलेट करना है? Now moving to the next question, which of the following deductions made from income from, sorry printing mistake है, from house property. Which of the following deduction made from income from house property? कौन कौन से डिडक्ट, कौन कौन से डिडक्शंस अवेलेबल होते हैं हमें house property की इनकम से? तब हम at the end of the at the end तब हम house property से इनकम कैलकुलेट करते हैं, तो उसमें से हमें कौन कौन से डिडक्शंस अवेलेबल होते हैं? Statutory deduction of 30%, yes हमें गिवन होता है income from the house property, हम कैलकुलेट करते हैं। उसके बाद हम स्टैंडर्ड डिडक्शन हमें गिवन होता है। Second one is interest on borrowed loan. इसमें कुछ कुछ अलग अलग कंडीशन स्पेसिफाई है कि हमें 2 लाख की डिडक्शंस मिलेगी, 5 इक्वल इंस्टॉलमेंट्स में डिवाइड करना है, वो अदर स्पेसिफाइड एरिया है, लेकिन हमें डिडक्शंस अलाउड होती है। तो इसका आंसर क्या हुआ? Both A and B. Reason behind it कि हमें income from the house property में से कौन कौन से स्टार्ट कौन कौन से डिडक्शंस अवेलेबल होते हैं, statutory deductions and interest on borrowed loan. हमने जो लोन लिया था कंस्ट्रक्शन करने के लिए, रिपेयर करने के लिए, ठीक है, उस पर हम जो इंटरेस्ट पेमेंट पे इंटरेस्ट पे कर रहे हैं उसके लिए हमें डिडक्शंस अवेलेबल होते हैं। क्लियर? तो आंसर क्या हुआ? C, both A and B is deduction allowed from the income from the house property. Clear? Now next question, When did pre-acquisition और pre-construction period commence? Pre-acquisition और pre-construction period क्या होता है कि हमने प्रॉपर्टी पे लिए, प्रॉपर्टी को कंस्ट्रक्ट करने के लिए, रिपेयरिंग के लिए हमने कोई लोन लिया, ठीक है, हमने लोन लिया। अब ये लोन जैसे आप ध्यान से देखना, इसे बहुत ध्यान से समझना, हमने लिया फर्स्ट अप्रैल को, जस्ट लाइक एन एग्जांपल, हमने फर्स्ट अप्रैल को लोन अमाउंट लिया, फर्स्ट अप्रैल 2015, ठीक है। अब हमारी प्रॉपर्टी का कंस्ट्रक्शन, प्रॉपर्टी का जो कंस्ट्रक्शन होना था, हमारी प्रॉपर्टी का कंस्ट्रक्शन कब कंप्लीट हुआ? फर्स्ट दिसंबर 2017। फर्स्ट दिसंबर 2017 में हमारी प्रॉपर्टी का ये जो डेट थी, इस दिन हमारी प्रॉपर्टी का क्या हुआ? कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हुआ, कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हुआ, ठीक है। अब ये जो, अब ये जो टाइम पीरियड था, ये जो टाइम पीरियड था, ये, ये क्या हुआ? Pre construction period, pre construction period clear होगा। प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड क्या हुआ कि जब हमने लोन लिया था, जब बिल्डिंग ने बन-, बिल्डिंग की कंस्ट्रक्शन स्टार्ट हुई थी, उस टाइम से जब तक बिल्डिंग कंस्ट्रक्ट हुई उस टाइम तक का जो टाइम था, ड्यूरेशन था, वो क्या हुआ? Pre construction period. क्लियर। अब क्वेश्चन क्या पूछ रहा है? When did pre acquisition और प्री कंस्ट्रक्शन, प्री एक्विजिशन और प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड कमेंस कब होता है? On the first day when the loan borrowed. हम ऐसा नहीं करेंगे कि प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड यहाँ से कैलकुलेट करेंगे जब हमारी प्रॉपर्टी कंस्ट्रक्ट हुई, कंस्ट्रक्शन कंप्लीट। प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड हमने कब कैलकुलेट, कब से कैलकुलेट करना है? जब हमने लोन का अमाउंट बोरो किया था। First day when the loan amount is borrowed, on the first day when the loan amount is borrowed, ठीक है, on the date of borrowing, which means on the date of borrowing, जिस दिन से हमने लोन को अमाउंट बोरो किया था, जैसे ये तो दे रखा है, मे बी हमने थर्टीन अप्रैल को किया हो, तो थर्टीन अप्रैल से फर्स्ट दिसंबर तक का जो अमाउंट, वो सॉरी जो टाइम होगा, जो ड्यूरेशन होगा, that is the pre construction period. Clear? Answer क्या हुआ? On the date of borrowing. Pre construction period कब कमेंस होता है? On the date of borrowing. Clear? Now next question is, When did pre-acquisition period ends? Pre-acquisition period ends कब होना है? Pre-acquisition, pre-acquisition period ends कब होना है? हमने अभी एग्जांपल दिया था कि फर्स्ट अप्रैल को, फर्स्ट अप्रैल 15 में हमने लिया और फर्स्ट दिसंबर 2017 में कंप्लीट हुआ। अब प्री एक्विजिशन पीरियड एंड कब होगा? प्री एक्विजिशन पीरियड एंड कब होना है? ध्यान से समझना इसे। On the thirty first March, thirty first March when the construction is completed, जब वो ईयर कंप्लीट होने वाला है, when the construction is completed, उस कंस्ट्रक्शन पीरियड के ईयर के फाइनेंशियल ईयर के एंड होने में थर्टी फर्स्ट मार्च को, या फिर हमने उससे पहले ही या हमने इसी डेट पे लोन की अमाउंट टोटल लोन रिपे कर दिया ऑन this day. तो when did pre-acquisition period ends means 31st March immediately prior to the date of completion of construction of property and date of payment of loan. इन दोनों, इन दोनों डेट्स में से जो अर्लियर होगा, जो पहले, जो इवेंट पहले हैपन हो जाएगा उस दिन को प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड कमेंट का एंड हो जाएगा। क्लियर? तो आंसर is C, ए और B whichever is earlier. Clear? Next question is, in case of self sorry, in case of self occupied property, statutory deduction under section 24 clause A shall be, in case of self occupied property statutory deduction, self occupied property है, एनुअल वैल्यू नल होती है तो उसके लिए जो स्टैंडर्ड डिडक्शन होती है, स्टैंडर्ड स्टैट्यूटरी डिडक्शन होती है, वो हमें अवेलेबल नहीं होती। तो answer is A, nil. In case of self occupied property statutory deduction under section 24A shall be nil. Clear? Now next question. Next question is, under which of the following income from house property is exempt from tax? House property की इनकम के लिए कुछ एग्जाम्पशंस प्रोवाइडेड हैं कि अगर आपकी house property इस कैटेगरी में फॉल करती है तो उस पे जो इनकम जनरेट हो रही है उस पे आपको टैक्स पे नहीं करना। अब वो कौन-कौन सी कंडीशंस है? If your house property is a farm house, you are exempt from the tax. Trade union, one self occupied property. अगर सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी है, ट्रेड यूनियन है, फार्म हाउस की तरह आपकी house property ट्रीट हो रही है तो is exempt from the tax. तो क्वेश्चन क्या बोल रहा है? Under which of the following income from house property is exempt from tax? Farm house, yes. Trade union, yes. One self occupied property, of course. So answer is all of the above. Clear? Next question, if the shares of the co sorry, if the shares of the co-owners is not definite and ascertainable, the co-owners shall be assessed as. एक प्रॉपर्टी है, सपोज ये प्रॉपर्टी है एक्स, ठीक है, इसमें कई लोगों के पार्ट, कई लोग इसके लिए लीगल ओनर टाइटल के लिए क्लेम करते हैं, मतलब उसमें कई लोगों का कोई इससे इनकम जनरेट हो रही है, इस प्रॉपर्टी से जो भी इनकम जनरेट हो रही है उसके लिए कई लोग ऐसे क्लेम कर रहे हैं उस इनकम को। जैसे मिस्टर ए हुए, पाँच ऐसे लोग हैं जो इस प्रॉपर्टी की इनकम को क्लेम कर रहे हैं। अब हमारे या तो ये ऐसा अगर ऐसा पॉसिबल है कि हम इन सबके सबके अमाउंट को सब इन सब के अमाउंट को कंसिडर कर सकते हैं कि इंडिविजुअल का परसेंट कितना है इस इनकम में, तो तो हम उनके पर्टिकुलर इंडिविजुअल में असेस करेंगे। अगर इन इन सब पार्टनर्स का, इन सब पर्सन्स का कोई अमाउंट डेफिनेट और सर्टेनेबल नहीं है पोर्शन कि इस इनकम का ये पोर्शन इन लोगों से बिलोंग करता है, मीन्स अगर सपोज अगर या तो पॉसिबल है कि ट्वेंटी परसेंट मिस्टर ए का है, टेन परसेंट मिस्टर बी का है, थर्टी परसेंट मिस्टर सी का और ट्वेंटी परसेंट डी और ट्वेंटी परसेंट डी, अगर ऐसा पॉसिबल है तो ये पर्टिकुलर इन्हीं के हैंड में असेस होगा, ठीक है, इंडिविजुअल के हैंड में असेस होगा। लेकिन अगर ये पॉसिबल नहीं है कि हम इस पोर्शन को डेफिनेट कर सके, कैलकुलेट कर सके कि पर्टिकुलर पोर्शन कितना है, तो इस इनकम जो इनकम जनरेट हो रही है इस प्रॉपर्टी एक्स से, जो इनकम जनरेट हो रही है वो कैसे टैक्सेबल होगी? एसोसिएशन ऑफ पर्सन्स। कैसे टैक्सेबल होगी? इन सब के नेम से association of person. Clear? तो क्वेश्चन क्या बोल रहा है? If the shares of co-owners is not definite and ascertainable, the co-owners shall be assessed as association of person. Clear? I hope समझ में आया होगा आप लोगों को। Now moving to the next question, interest relating to pre-construction period is allowable to. Pre-construction period clear हुआ कि यहाँ हमने लोन बोरो किया था और यहाँ हमारा कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हुआ। जिस डेट पे हमारा कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हुआ वहाँ से प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड, वहाँ से उससे पहले हमने प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड कैलकुलेट करना स्टार्ट किया। हमने पहले देखा कि प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड कैसे कैलकुलेट करते हैं। अब क्या हो रहा है, इंटरेस्ट जो इस अमाउंट में, इस इस ड्यूरेशन में जो हमने इंटरेस्ट का अमाउंट पे किया था, इंटरेस्ट का अमाउंट पे किया था, वो कितने इंस्टॉलमेंट्स में हमें फर्दर डिडक्शन मिलने वाली है। तो आंसर क्या है, फाइव इक्वल इंस्टॉलमेंट्स में। अब क्वेश्चन अराइज होता है कि five equal five equal instalments हम कब से डिडक्ट करना स्टार्ट करेंगे। तो आंसर क्या है, जब हमारी प्रॉपर्टी का कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हुआ जब प्रॉपर्टी का कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हुआ उस डेट से हम हमारे जो प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड का इंटरेस्ट अमाउंट था उसे फाइव इक्वल इंस्टॉलमेंट से डिवाइड करेंगे और उसे फाइव इयर्स तक, फर्दर फाइव इयर्स तक डिडक्ट करेंगे। कहाँ से स्टार्ट करना है? जब हमारे कंस्ट्रक्शन प्रॉपर्टी का कंप्लीट हुआ है। Clear? Interest relating to pre construction period is allowable to in five equal instrument when it is incurred, no. In the year when it is incurred, no. In the year when it was constructed, no. In five equal installments when it was constructed, yes. Option D is correct. क्या बोल रहा है ऑप्शन डी कि फाइव इक्वल इंस्टॉलमेंट्स में तो हमें उसे डिवाइड करना है, लेकिन कब से? जब कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हुआ है। क्लियर? समझ में आया कि हमने प्री कंस्ट्रक्शन पीरियड का इंटरेस्ट कब से अलाउ करना है? जब प्रॉपर्टी का कंस्ट्रक्शन कंप्लीट हुआ है in five equal installments. Clear? Now next question is, an assessee has borrowed money for acquisition of house and interest paid out of India. Such interest shall. Question क्या बोल रहा है? An assessee has borrowed money for acquisition of house and interest paid out of India, such interest shall. किसी पर्सन ने, कोई असेसी है इंडिया में, असेसी है, उसने house_property के लिए, हाउस खरीद, एक हाउस के लिए लोन लिया, ठीक है। अब वो जो उसका लोन लिया उसने बाहर से, आउट ऑफ इंडिया से, अब उसका जो इंटरेस्ट पे कर रहा है वो कहाँ कर रहा है? Out of India. तो इंडिया में, इंडिया में उसे डिडक्शन अलाउ होगी ओनली इन वन कंडीशन, अगर उस पर वो टाइमली और as per law the TDS pay कर रहा है, एज पर द लॉ वो अगर टीडीएस पे कर रहा है तो उसे डिडक्शन अलाउ होगी इन इंडिया। अगर उस पर टीडीएस पे नहीं कर रहा है वो असेसी, अगर उस पर टीडीएस पे नहीं कर रहा है तो उसे इंडिया में डिडक्शन अलाउ नहीं होगी। क्लियर? अगर पर्सन, कोई पर्सन है इंटरेस्ट का अमाउंट पे कर रहा है आउट ऑफ द इंडिया और अगर उसे डिडक्शन क्लेम करनी है इंडिया में तो उसके लिए क्या कंडीशन सेटिस्फाई होनी चाहिए कि वो जो इंटरेस्ट का अमाउंट बाहर पे कर रहा है उस पर इंडियन गवर्नमेंट को टीडीएस पे कर रहा है। क्लियर? तो क्वेश्चन क्या बोल रहा है? An assessee has borrowed money for the acquisition of house and interest paid out of India, such interest shall allowed as deduction, not allowed as, option B not allowed as deduction, option C be allowed as deduction if tax deducted at source as per law. तो answer option C is correct कि अगर उसे इस इंडिया में उस इंटरेस्ट अमाउंट की डिडक्शन क्लेम करनी है तो क्या कंडीशन सेटिस्फाई होनी चाहिए कि वो इंडियन गवर्नमेंट को उस अमाउंट पे टीडीएस पे कर रहा हो as per the law. Clear? Now next question is interest was, just a minute, Interest on borrowed capital can be claimed as deduction on interest है borrowed capital, हमने जो कोई कैपिटल borrowed की थी उस पर जो हम इंटरेस्ट का अमाउंट पे कर रहे हैं उसके लिए हम डिडक्शन कैसे क्लेम कर सकते हैं on the accrual basis. I hope ये तो आप लोगों को क्लियर होगा कि अगर हम अकाउंटिंग फॉलो कर रहे हैं तो एक्रूअल बेसिस पे कर रहे हैं, इंटरेस्ट कर रहे हैं, अब इंटरेस्ट लिया, कैपिटल लिया हमने, बोरो किया कैपिटल, उसका इंटरेस्ट का अमाउंट है, उस पर हमको डिडक्शन क्लेम करनी है तो कैसे करेंगे, एक्रूअल बेसिस पे। क्लियर? यहाँ पे हमने इस इस सीरीज को कंप्लीट किया लिया, हमने अराउंड 15 टू 20 क्वेश्चन सॉल्व कर लिए। इसके आंसर की आप लोगों के लिए यहीं अवेलेबल है। इन दो सीरीज में हमने house_property के मेजर कॉन्सेप्ट्स को क्लियर कर लिया जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट थे। If you want the if you want the PDF, you can send your request on these number available on the screen. अगर आप लोगों को PDF की रिक्वायरमेंट है इन क्वेश्चन सीरीज की, आप इन पे अपनी पीडीएफ रिक्वेस्ट सेंड कर सकते हैं स्क्रीन पे जो नंबर शो हो रहे हैं। So dear students, enjoy the series and ready for the next session. Thank you everyone.